आज देश भर में धूमधाम से रामनवमी का पर्व मनाया जा रहा है। अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण के बाद रामलला की ये पहली रामनवमी है। इस दौरान रामलला की विशेष पूजा अर्चना की जा रही है। रामलला का सूर्याभिषेक भी होगा। इस मौके पर राम मंदिर का विशेष श्रृंगार भी किया गया है। रामनवमी के मौके पर राम मंदिर के कपाट भक्तों के लिए सुबह साढ़े तीन बजे से खोल दिए गए। भक्त रात 12 बजे तक रामलला के दर्शन कर सकेंगे। दोपहर 12 बजे रामलला का सूर्य तिलक किया जाएगा। राम भक्तों में रामलला के दर्शन को लेकर खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। सूर्य तिलक के दौरान भक्तों को राम मंदिर के भीतर जाने की मंजूरी दी जाएगी। ठीक 12 बजे रामलला की मूर्ति के ललाट पर पाँच मिनट के लिए सूर्य की किरणें पड़ेंगी। लेंस और शीशे से टकराकर किरणें रामलला के मस्तक तक पहुंचेंगी। इसे लेकर वैज्ञानिकों की टीम ने पूरी व्यवस्था कर रही है। वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रामनवमी के मौके पर देशवासियों को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि ये पहली रामनवमी है, जब अयोध्या के भव्य और दिव्य राम मंदिर में हमारे रामलला विराजमान हो चुके हैं। रामनवमी के इस उत्सव में आज अयोध्या एक अप्रतिम आनंद में है। पाँच शताब्दियों की प्रतीक्षा के बाद आज हमें ये रामनवमी अयोध्या में इस तरह मनाने का सौभाग्य मिला है। ये देशवासियों की इतने सालों की कठिन तपस्या, त्याग और बलिदान का सुफल है। राम भक्तों में रामलला के दर्शन को लेकर खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। सूर्य तिलक के दौरान भक्तों को राम मंदिर के भीतर जाने की मंजूरी दी जाएगी। ठीक 12 बजे रामलला की मूर्ति के ललाट पर पाँच मिनट के लिए सूर्य की किरणें पड़ेंगी। लेंस और शीशे से टकराकर किरणें रामलला के मस्तक तक पहुंचेंगी। इसे लेकर वैज्ञानिकों की टीम ने पूरी व्यवस्था कर रही है।
नवमी का जो कार्यक्रम है वो हो रहा है। पीत वस्त्र धारण कराया गया है और इसके बाद उनके पंचामृत के साथ स्नान हुआ है और पाँच पाँच चार प्रकार की पंजीरी बनी है और साथ ही साथ जो छप्पन प्रकार की भोग है वो भी लगा है। इस तरह से पूरा व्यवस्था रामलला के हो गई है। आज रामनवमी के लिए बहुत ही सुंदर है। उनके लीलार पर सूर्य का दर्शन होगा। यह भी शुरू हो जा होगा बारह बज के पाँच मिनट पर। तो ये सारी व्यवस्थाएँ जो हैं सब संपन्न हो गई हैं। आज रामनवमी का मेला है। रामनवमी के दर्शनार्थी लोग जाकर दर्शन कर रहे हैं और सब बहुत दिव्य रूप से सारी व्यवस्था रामलला के दरबार में है।
कितना खास है महाराज जी आज पूरे देश के लिए।
सब कुछ सबसे खास है क्योंकि मंदिर बन गया है। मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा हो गई है, इसलिए वही बड़े महत्वपूर्ण है, बहुत खास है।